AZAD HIGH SCHOOL की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे फर्स्ट क्लास की एसएसटी का twelfth chapter people who help us. आज हम उन लोगों के बारे में पढ़ेंगे जो हमारी हेल्प करते हैं। अलग अलग तरीके से जो लोग हमारी मदद करते हैं हमारे काम करने में, उनके बारे में आज हम पढ़ेंगे। शुरू करते हैं। Kavita has to go to a party. She wants she want a new dress with lots of frill. Kavita को एक पार्टी में जाना है जिसके लिए वो चाहती है कि उसके पास एक ड्रेस हो जिसमें बहुत सारे फ्रिल लगे हों। She want to go to a tailor, इसलिए वो टेलर के पास जाना चाहती है। Take Kavita to a tailor. नीचे जो पिक्चर दी गई है वहाँ पे टेलर एक साइड पे कविता खड़ी है और एक साइड पे टेलर की शॉप है। तो हमें यहाँ पे इसका रास्ता बनाना है कि कहा कैसे कविता टेलर की शॉप तक पहुँच सकती है। तो आपको इसमें एक रास्ता बनाना है, ठीक है। Can Kavita stitch a dress on her own? No, she can not. क्या कविता खुद अपनी ड्रेस सिल सकती है? नहीं, वो नहीं सिल सकती। We can not do everything by our self. हम सब कुछ अपने आप नहीं कर सकते हैं, अपने काम हम खुद सारे अपने काम खुद नहीं कर सकते हैं। We need people to help us. Think of the people who help us at home and at school. इसलिए हमें लोगों की ज़रूरत पड़ती है ताकि वो हमारी मदद कर सकें। आपको आगे हम देखेंगे जैसे कि जो हमारे घर में हमारे काम करते हैं, स्कूल में हमारे लिए जो काम करते हैं, उन लोगों को के बारे में आगे पढ़ेंगे। Here are some people who help us. यहाँ कुछ लोग दिए गए हैं जो हमारी मदद करते हैं। पहला क्या है? Doctor. A doctor treat sick people. जब हम बीमार होते हैं तो हमें कौन ठीक करता है? डॉक्टर। डॉक्टर बीमार लोगों को ठीक करता है। आगे है टीचर की फ़ोटो दी गई है। A teacher teach children. Teacher क्या करती है? टीचर ही बच्चों को पढ़ाती है। हम खुद तो नहीं पढ़ सकते, इसलिए हमें टीचर सिखाती है, हम वही पढ़ते हैं।
A sweeper sweep our street. Sweeper क्या करता है? स्वीपर हमारी जो गलियाँ होती हैं उनको साफ करता है, उनमें झाड़ू वगैरह लगाता है। A carpenter makes our furniture. Carpenter क्या करता है? कारपेंटर हमारा फर्नीचर बनाता है, जैसे जो हमारा बेड, सोफ़ा, टेबल, चेयर होती है लकड़ी की, उसका काम कौन करता है? Carpenter. An architect design building. Architect होता है इंजीनियर, जो हमारे घर के डिज़ाइन बनवाता है। वो क्या करते हैं? वो बिल्डिंग्स, जो बड़े-बड़े घर होते हैं, बड़ी-बड़ी बिल्डिंग होती हैं, उनके डिज़ाइन बनाता है। A police officer catch thieves and keep the neighbourhood safe. Police क्या करती है? पुलिस चोरों को पकड़ती है और अपने आसपास के लोगों को सुरक्षित रखती है। Chemist, chemist, a chemist sells medicine. Chemist क्या करता है? केमिस्ट दवाइयाँ बेचता है। A baker bakes cake and biscuit. Baker क्या करता है? बेकर बिस्किट और केक को बेक करता है। A postman deliver letter and parcel. Postman क्या करता है? पोस्टमैन हमारे लेटर्स और पार्सल को डिलीवर करता है, हम तक पहुंचाता है। A shopkeeper sell item of daily use. Shopkeeper क्या करता है? शॉपकीपर हमारी रोज़ वाली की ज़रूरतों को, की चीज़ों को बेचता है। जैसे हमें कोई भी चीज़ चाहिए होती है तो हम कहाँ पे जाते हैं? दुकान पे। और दुकानदार हमें हमारी रोज़ाना इस्तेमाल होने वाली चीज़ें बेचता है। आगे हम एक्टिविटी करेंगे। What would you like to become when you grow up? Give three choices. आपको यहाँ पे लिखना है कि आप बड़े होकर क्या बनना चाहते हो। डॉक्टर, आर्किटेक्ट, टीचर, जो भी आप जहाँ पे बनना चाहते हो, आपको तीन चॉइसेस यहाँ पे लिखनी है। आगे हम असाइनमेंट करेंगे। A dash treat sick people. बीमार लोगों को ठीक कौन करता है? डॉक्टर। यहाँ पे डॉक्टर आएगा। ए डैश टीचर्स चिल्ड्रन। बच्चों को कौन पढ़ाता है? टीचर। यहाँ पे टीचर आएगा। A dash bakes cake and biscuit. Cake और बिस्किट कौन बेक करता है? यहाँ पे आएगा baker. We should cooperate with them in their work. We should be good and polite to the people who help us. इसलिए जो लोग हमारी मदद करते हैं हमें उनके साथ अच्छे से बिहेव करना चाहिए और उनकी भी काम में मदद करनी चाहिए और उन्हें उनसे अच्छे से और प्यार से बात करनी चाहिए और हमें उनको रिस्पेक्ट करनी चाहिए जो भी हमारे लिए काम करता है।
आगे हम टिक द करेक्ट ऑप्शन करेंगे असेसमेंट में। ए डैश ए डॉक्टर और टीचर टीचर्स अस। हमें कौन पढ़ाता है, हमें कौन टीच करता है? टीचर करती है जो डॉक्टर, यहाँ पे टीचर आएगा। एक carpenter makes our shoes or furniture. Carpenter हमारे शूज़ बनाता है या फिर हमारा फर्नीचर बनाता है, यहाँ पे आएगा फर्नीचर। एन आर्किटेक्ट और baker bakes cake and biscuit. जो आर्किटेक्ट होता है वो क्या बिस्किट बनाता है या फिर बेकर केक और बिस्किट बनाता है, यहाँ पे आएगा baker. A baker और पुलिसमैन कैच थीव। चोर को कौन पकड़ता है? पुलिस पकड़ती है या फिर बेकर पकड़ता है, यहाँ पे आएगा police officer. Police officer catches thieves. और शॉपकीपर सेल थिंग्स लेटर। जो शॉपकीपर होता है वो क्या बेचता है? वो चीज़ें बेचता है या फिर लेटर बेचता है, यहाँ पे आएगा थिंग्स। आगे हम मैच द टू कॉलम करेंगे। पहले आएगा अ टेलर, टेलर का आएगा बी स्टिचेस और क्लोथ। टेलर क्या करता है? हमारे कपड़ों को सीलता है। आगे आएगा दूसरे वाला ए टीचर, टीचर क्या करता है? टीचर का आएगा F, teachers in the class, teacher T class में पढ़ाता है। और शॉपकीपर, शॉपकीपर क्या करता है? शॉप का कीपर का आएगा E, sell item of daily use. Shopkeeper हमारी रोज़ाना की इस्तेमाल करने वाली चीज़ों को बेचता है। अ केमिस्ट, केमिस्ट क्या करता है? यहाँ पे आएगा सी, सेल मेडिसिन, केमिस्ट दवाइयाँ बेचता है। अ पोस्टमैन, पोस्टमैन क्या करता है? पोस्टमैन का आएगा A, bring letter and parcel, वो हमारे पार्सल लेटर्स लेके आता है। सिक्स आएगा ए बेकर, बेकर क्या करता है? यहाँ पे आएगा D, bakes cake and biscuit. आगे आपको आंसर्स करने हैं। नेम दीज फ्यू क्वेश्चंस। आगे आएगा name a few people who help in us in our day to day life. हमारी रोज़ रोज़ की लाइफ में हमें कौन हेल्प करते हैं, हमें उनके नाम लिखने हैं। जैसे पहला आएगा doctor, teacher and police officer help us in our day to day life. What does a sweeper do? Sweeper क्या करता है? A sweeper sweep our streets, वो हमारी गलियों को साफ करता है।
What does a chemist do? A chemist sells medicine. Chemist medicine बेचता है। यहाँ पे आएगा केमिस्ट सेल्स मेडिसिन। आगे हमें ये एक्टिविटी टाइम के मैचेस करने हैं, जहाँ पे जो चीज़ें दी गई हैं बीच में उनके नाम लिखे गए हैं कि वो कौन यूज़ करता है। जो लोग इन चीज़ों को इस्तेमाल करता है हमें उनके उनके साथ इनको मैच करना है। जैसे ब्लैक बोर्ड कौन यूज़ करता है? टीचर। इसका टीचर के साथ जोड़ेंगे इसको। आगे हमें लेटर लेटर और पार्सल दिया गया है, ये कौन पहुंचाता है हमारे तक? पोस्टमैन। आगे स्विंग मशीन कौन चलाता है? टेलर। दूसरी साइड में हमें स्टेथोस्कोप दिया गया है जिससे डॉक्टर हमारा बुखार वगैरह चेक करते हैं, तो ये कौन इस्तेमाल करता है? डॉक्टर। आगे हमें कारपेंटर का सामान दिया गया है, तो इसे कौन इस्तेमाल करता है? कारपेंटर। सा हमारा कारपेंटर इस्तेमाल करता है। आगे नीचे हमें आर्किटेक्ट का सामान दिया गया है, तो इसको हम आर्किटेक्ट के साथ ही जोड़ेंगे। आई होप आज आपको आज की वीडियो अच्छे से समझ आई हो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो इसे शेयर और लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you.